ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज से लगभग पंद्रह साल पहले मैंने एक मोहिनी मंत्र जो है वो यूट्यूब को दिया था और उस मंत्र से असंख्य लोगों का लाभ हुआ है। ऐसे ऐसे घर थे जहां पर कि रिश्ता टूटने वाला था, वो इस मंत्र से अपना घर बचा पाए। एक इतना प्रभावी मोहिनी मंत्र जो कि लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी आपको ना मिले। लेकिन वर्षों पहले उस मंत्र को मैं पब्लिक डोमेन में डाल चुका हूं और आज मैं आपको बताऊंगा वही मंत्र जो कि लुप्त हो गया है, आजकल दिखता ही नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि इस मंत्र को आप प्रयोग में लाएं और बताएं किस गति से आज भी ये मंत्र काम करता है, क्योंकि ये शाबर मंत्रों की श्रेणी में आता है और जो शाबर मंत्र होते हैं वो गांव देहात से मैं लेकर आता हूँ। कई बार तो ऐसे भी होते हैं जो बंजारों से मिल जाते हैं, कबीलों में मिल जाते हैं। मैंने राजस्थान का ऐसा कोई कोना नहीं छोड़ा जहाँ पर कि मंत्र की तलाश में मैं भटका ना हूँ। जोधपुर में एक गांव है बनाड़, और बनाड़ से थोड़ा सा आगे को है जाजीवाल। वहाँ पर जो है बंजारों की बहुत बड़ी बस्ती थी उस समय पे। अब तो न जाने कैसा हो गया क्योंकि कम से कम बीस साल हो गए हैं। बीस साल पहले मैं वहाँ पे गया था। तो वहाँ पर जो है कबीले के सरदार ने मुझे ये मंत्र दिया था और अब यकीन मानिए जो राजस्थान की मिट्टी है उसमें कुछ बात है। मैंने ऐसी ऐसी चीज़ें देखी है वहाँ पर जिसकी अगर मैं व्याख्या करने बैठ जाऊं तो आप कहेंगे कोई साईफाई मूवी का आप बखान कर रहे हैं। उस समय क्या होता था कि फ़ोन नहीं चलते थे, इतना प्रचलन प्रचलन नहीं था, लेकिन उस समय आँखें थी सबके पास, तो हम सब देख पाते थे। जब मैं अपनी विद्या समाप्त करके वहाँ से निकला तो राजस्थान में एक बड़ी ही अजीब घटना मेरे साथ घटी। आप यूँ समझिए कि मेरी जो ट्रेन थी, मैं ट्रेन से आ रहा था और वो थर्ड क्लास ट्रेन थी बिल्कुल ही, और उस समय पर वो बहुत बढ़िया लग रही थी, लेकिन अब जब अगर देखा जाए तो बिल्कुल थर्ड क्लास, बकरियां भी उसमें बांधी हुई थी। तो हुआ ये कि मैं, मेरा जो है हमेशा मन करता है कि मैं खिड़की के पास बैठूं और निहारता रहूं पेड़ों को इधर उधर जाते हुए। तो मैंने देखा कि मेरी ट्रेन के साथ साथ एक फुटबॉल जितनी बड़ी बॉल जिसमें कि आग लगी हुई है और वो बिल्कुल ठीक मेरे डब्बे के साथ साथ चले जा रही है।
तो ये देखकर आश्चर्यचकित हुआ मैं, क्योंकि उस समय मैंने ऐसी कोई पिक्चरें भी नहीं देखी थी जिसमें कि ऐसा कुछ दिखाया जाए या फिर कुछ यूएफओ के बारे में किसी ने बताया हो, कुछ भी नहीं था। उस समय मैंने अपने आस पड़ोस वालों से उनको दिखाया तो उन्होंने कहा कि इसकी तरफ उंगली मत कीजिए वरना ये हमारे ऊपर ही आके गिर जाएगी, इसे मुठ करनी बोलते हैं। तो मुझे बड़ी जिज्ञासा हुई कि ये क्या चीज़ है और ये ऐसे कैसे बिना ईंधन के ऐसे कैसे चीज़ें चल सकती हैं। तो उस समय बहुत ही ज़्यादा मुझे उत्सुकता हुई इन सब को सीखने की और मंत्रों पर मैं रिसर्च कर रहा था। तो उसके बाद जो है मैंने इस ज्ञान को भी अर्जित किया और इसे भी चलाना सीखा कि किस तरह से ये चलाई जाती है। तो राजस्थान जो है वो ऐसा इलाका है जहाँ पर कि जनसंख्या बहुत कम है, आप लोगों को उंगलियों पर गिन सकते हैं। और इसी वजह से जब एकांत स्थान होता है जहाँ पर जहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं होते, ज़्यादा ज़्यादा जनसंख्या पहुँच नहीं पाती, ऐसी जगहों पर तंत्र क्रियाएं की जाती हैं। यदि आप भी चाहते हैं कोई साधना करना तो एक ऐसा एकांत स्थान ढूंढिएगा जो कि लोगों की पहुंच से परे हो। आपने देखा होगा जितने भी सिद्ध योगी हुए हैं वो या तो पहाड़ पर आपको मिलेंगे या किसी गुफा में या किसी ऐसे अबेंडन प्लेस में मिलेंगे जहाँ पर कि लोगों की आवाजाही ना होती हो। तो ये बातें तो बहुत मैं दिन रात कर सकता हूँ और शायद से यूट्यूब का स्टोरेज ख़त्म हो जाए। इतनी सारी जो है मेरे पास, मैंने ऐसी चीज़ें देखी हुई हैं और यदि उसको मैं दिखा पाऊँ आपको उस समय पे, यदि आप मेरे साथ होते तो आप कांपने लग जाते, क्योंकि हम डरे हुए थे, हमें पता ही नहीं था कि हमारे साथ चल क्या रहा है। तो सब कुछ होता है दुनिया में, यदि आपने वो चीज़ नहीं देखी तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ होती नहीं है। जिस तरह से बिल्ली के आने पर कबूतर आंखें बंद कर लेता है और सोचता है कि रात हो गई, तो ऐसा नहीं होता, बिल्ली वहीं पर है, ये कबूतर की नादानी है। तो मंत्र सुन लीजिए, मोहिनी मंत्र है, शाबर मंत्र है, आपको आपकी इच्छा के अनुसार फल अवश्य प्रदान करेगा। बस आपको कुछ छोटी सी जो है साधनाएं करनी होंगी, कुछ आपके भीतर बदलाव करने होंगे, जिससे कि ये मंत्र आपके लिए अवश्य काम करेगा। मंत्र थोड़ा बड़ा है तो गौर से सुनिएगा। मंत्र है नमो नमः पिशानी रूप त्रिशूलम खड्गम हस्ते सिंहरूढ़े अमुक में वशमा गच्छ मा गच्छ कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र बहुत ही सरल है, इसको कोई भी कर सकता है और अगर किसी को बड़ा लगे तो मैं उसके लिए दोबारा बोल देता हूँ। नमो नमः पिशानी रूप त्रिशूलम खड़गहस्ते सिंहरूढ़े अमुक अमुक, यहाँ पर अमुक की जगह पर आप किसी भी साध्य व्यक्ति का नाम ले सकते हैं। मैं वशमा वशमा गच्छ मा गच्छ कुरु कुरु स्वाहा। यदि आपको कोई भी यंत्र मंत्र तंत्र सिद्ध चाहिए तो आप काली विद्या डॉट कॉम पर जाकर उसे ऑर्डर कर सकते हैं। वहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। यदि कोई कस्टम यंत्र आपको बनवाना हो, कोई ऐसी परेशानी हो जो हमसे साझा करनी हो, तो वहाँ पर जाकर आप मैसेज कर सकते हैं। तो ये जो मंत्र है ये सिद्ध शाबर मंत्रों की श्रेणी में आता है, जिससे कि आम जनता भली भांति कर सकती है। कई बार मेरे पास ऐसे भी लोग आते हैं, जब मैं उनसे दक्षिणा मांगता हूं तो वो कहते हैं कि गुरुजी हमने आपका वो वाला मंत्र देखा था, क्या हम उसे कर सकते हैं? ज़रूर आप कर सकते हैं, लेकिन बिना गुरु को दक्षिणा दिए यदि आप कोई भी साधना करते हैं तो वो फलित नहीं होती। तो गुरु को चाहे कुछ भी दीजिए, अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप कुछ भी छोटे से छोटा दान दीजिए, लेकिन बिना गुरु को समर्पण किए आपकी साधनाएं भंग हो जाएंगी। पहले गुरु को आदर दिखाएं, उनसे तर्क वितर्क ना करें, क्योंकि गुरु जो हैं वो आपका भविष्य, आपका भूत सब जानते हैं। बस आपको जो है उन पर विश्वास करना है। विश्वास के बिना तंत्र में प्राण नहीं होते। अतसत परिश्रम करे जो कोई, अनल प्रकट चंदन ते होई। आपको बस परिश्रम करते जाना है। जैसा गुरु कहे ठीक उसी भली प्रकार यदि आप मंत्रों को सिद्ध करते हैं तो वो अवश्य फल देते हैं। इस मंत्र को किसी भी पूर्णिमा के दिन, होली, दिवाली, नवरात्रों में 108 की संख्या में त्रिकाल संध्या जपने से 11 दिनों तक आपको जपना है, ये सिद्ध हो जाता है। शाबर मंत्र है, यदि आप इसको सिद्ध नहीं भी करना चाहते तो भी ये काम करेगा, लेकिन बेहतर प्रभाव के लिए आपको इसको सिद्ध करना पड़ेगा।
इसकी गुम्फन विधि है कि आपको सूर्य की तरफ मुख करके बैठ जाना है। मृग चर्म का जो है प्रयोग करना है, अगर वो ना हो तो कोई भी ऊनी आसन बिछा सकते हैं। इसमें आपके जो वस्त्र होंगे उनका रंग होगा लाल। लाल रंग के वस्त्र होने चाहिए, सिर ढका हुआ होना चाहिए लाल कपड़े से या चुन्नी से, जो भी आप प्रयोग में लाएं। और फूल जो होंगे वो भी लाल होंगे। इनकी जो देवी हैं वो माँ भगवती हैं। नवरात्रों में यदि ये मंत्र किया जाए तो अत्यधिक फल देता है। और अपने ग्राम देवता को, अपने इष्ट देवता को, अपने गुरुवर को कुछ ना कुछ चढ़ाकर उसके बाद इसका प्रयोग करें तो ये शीघ्रातिशीघ्र आपको फल देगा। और जो भी साध्य व्यक्ति होगा वो बस आप ही की माला जपेगा। ये ऐसा मंत्र है जो कि सर चढ़कर बोलता है, बस लगाने वाला चाहिए। होता सब कुछ है, बस उस चीज़ को महसूस करने वाला चाहिए, उस दृष्टि को रखने वाला कोई चाहिए जो कि उस चीज़ को देख पाए। बस आप इस मंत्र को कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि कितनी शीघ्रातिशीघ्र इसने आपके जो है काज सवार दिए हैं। मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं ट्रिपल नाइन टू एट फोर सोलह पच्चीस पर, या फिर मुझे आप मेल भी कर सकते हैं info at the rate Mohini Vidya dot com पर। धन्यवाद।